आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं HCL stock के बारे में, जिस प्रकार से 5G auction को लेकर के व्यू 5G related stocks को लेकर बुलिश बन रहा है और कंटिन्यू जो हमने देखा इसे स्टॉक में की ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी का भी अभी हमने न्यूज़ सुना था और उसके बाद जिस प्रकार से विबोलिस बन रहा था। हालाँकि स्टॉक के क्वार्टरली रिजल्ट आ सेक्टर नहीं दिखे, रिजल्ट क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे पुआ दिखा। अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो लगभग तेईस प्रतिशत डाउन रहा है। ईओन एयर बेसिस पर क्वार्टरली बेसिस पे देखेंगे तो सत्तर प्रतिशत के आसपास का डाउन रिजल्ट देखने को मिला है। वहीं रेवेन्यू क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे तीन प्रतिशत और पंद्रह प्रतिशत की ओनर बेसिस पे देखने को मिला है। मार्जिन पर भी इम्पैक्ट आते हुए दिखा है। ओवरऑल इसे स्टॉक में डेविड शून्य दशमलव एक आठ पैसे का डिविडेंड भी मिलते हुए देखा है और हमेशा अपने पोस्ट रिजल्ट इस स्टॉक में करेक्शन साथ कनेक्शन देखा है, जिसे प्रकार से स्टॉक प्राइस देखेंगे। इस समय ये स्टॉक चौहत्तर के आसपास पर ट्रेड कर रहा है। मैक्सिमम डाउन ट्रेंड जैसे स्टॉक मुझे एक्सपेक्टेड है, वो अड़सठ तक के प्राइस का दिख सकता है और बासठ के स्टॉप लॉस को सीओडी से स्टॉक में फॉलो करना है। अगर बासठ के नीचे का क्लोज देता है। तीसरे स्टॉक में अगेन पचास और अड़तालीस तक के लेवल्स भी देख सकते हैं। हालाँकि प्रश्नावली मेरा मानना है कि इस स्टॉक को अगर पोर्टफोलियो के लिए अपने होल्ड किया है तो छह हज़ार आठ सौ बासठ के आसपास का जो प्राइस इस स्टॉक में दिखे तो शुरली एक बाइंग अपॉर्चुनिटी रहने वाला है। जी इस प्रकार से 5G का न्यूज़ कंटिन्यू स्टैंड होते हुए दिख रहा है। ओवरऑल रिजल्ट बेहतर नहीं दिखा, जो एक्सपेक्टेशन था वो नहीं रहा, जिसके कारण थोड़ा बहुत शॉर्ट रन में सात करेक्शन दिख सकता है। तो एक आइडियल बाइक के लिए शिवली से स्टॉक में छह हज़ार दो सौ पैंसठ तक के प्राइस के लिए वेट करना चाहिए और पैनिक सेलिंग करने की गलती नहीं करेगा। ऑलरेडी इन्वेस्टिगेट है तो पोजीशन बनाए रखें।